नमस्कार सभी को। देखो, आज हम पत्र लेखन के प्रकार कर रहे हैं। आपने हमेशा सुना होगा औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र। दोनों बहुत ही आसान हैं। औपचारिक पत्र में जिनमें औपचारिकता होती है, फॉर्मेलिटी होती है। फॉर्मेलिटी हम ऑफिस आदि में रखते हैं, तो वो ऑफिशियल लेटर्स जो होते हैं या प्रधानाचार्य आदि को लिखे गए पत्र, कलेक्टर को लिखा गया पत्र या किसी अधिकारी को लिखा गया पत्र होता है औपचारिक पत्र। अनौपचारिक पत्र जो होते हैं इनफॉर्मल लेटर्स होते हैं, जो अपने मित्रों और रिश्तेदारों को लिखे जाते हैं। तो यहाँ पर हम इनको तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला होता है प्रार्थना पत्र यानी एप्लीकेशन। जिन पत्रों में निवेदन अथवा प्रार्थना की जाती है वे प्रार्थना कहलाते हैं, प्रार्थना पत्र कहलाते हैं। प्रार्थना पत्र में अवकाश, शिकायत, सुधार, आवेदन आदि के लिखे गए पत्र आते हैं। ये पत्र स्कूल के प्रधानाचार्य से लेकर के किसी सरकारी विभाग के अधिकारी को भी लिखे जाते हैं। तो ये हो गए क्या, एप्लीकेशन। फर्स्ट तरह का हो गया एप्लीकेशन। दूसरा होता है कार्यालयी पत्र। जो पत्र कार्यालय के कामकाज के लिए लिखे जाते हैं। कार्यालय क्या होता है, ऑफिस को कहा जाता है। ऑफिस में जो कार्य करने के लिए जो पत्र लिखे जाते हैं उसे कार्यालयी पत्र कहते हैं। ये सरकारी अफसरों, अधिकारियों, स्कूल और कॉलेज के प्रधानाध्यापक और प्राचार्य आदि को लिखे जाते हैं। इन पत्रों में डाक अधीक्षक, समाचार पत्र के संपादक, परिवहन विभाग, थाना प्रभारी, स्कूल प्रधानाचार्य को लिखे गए पत्र आते हैं। तो ये हो गए सारे कौन से कार्यालय पत्र। और फिर आता है व्यावसायिक पत्र। ये किसके भाग चल रहे हैं, ये चल रहे हैं Formal लेटर्स के भाग चल रहे हैं। पहले तो पत्र के दो प्रकार थे, फिर उसमें भी Formal लेटर्स के ये तीन प्रकार हैं, ये वाले। तो यहाँ देखो, फिर होता है व्यावसायिक पत्र। व्यावसायिक पत्र में व्यवसाय में सामान खरीदने, बेचने, कितने रुपए लेने हैं या चेक भेजा है आपने कोई या कोई ड्राफ्ट भेजा है, इन सब के तरह के जो हम लेटर लिखते हैं वो होता है व्यावसायिक पत्र, यानी जो हम बिजनेस व्यवसाय के लिए लिख-, लिखते हैं। इन पत्रों में दुकानदार को, प्रकाशक को, व्यापारी को या किसी कंपनी को हम जो लेटर लिखते हैं वो सब आता है। उसके बाद देखो, पत्र लिखने के लिए हमें ज़्यादा किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। अब हमारी दूसरी बात यहाँ पर ये आ जाती है। तो सबसे पहला पत्र, औपचारिकता पत्रों की बात कर रहे हैं, उनमें कुछ नियम होते हैं हमारे। सबसे पहले इनमें भाषा का हम ध्यान रखते हैं। इनमें कुछ अनावश्यक बातें आदि नहीं लिखते, जैसे कुशल मंगल के समाचार लिखना है, वो चीज़ें हम यहाँ पर नहीं लिखते हैं क्योंकि ये ओनली Formal लेटर्स होते हैं।
तो जैसे इनफॉर्मल लेटर में इसमें हम लिखते हैं आप कैसे हो, हाँ आशा करते हैं आप अच्छे होंगे, वो चीज़ें यहाँ पर नहीं लिखी जाती हैं। और पत्र का आरंभ और अंत प्रभावशाली होना चाहिए ताकि अच्छा इंप्रेशन आए। पत्र की भाषा सरल हो, सुंदर और स्पष्ट हो। यदि आप कक्षा अथवा परीक्षा भवन से पत्र लिख रहे हैं तो कक्षा अथवा परीक्षा भवन अपने पते के स्थान पर क ख ग अपना पता नहीं लिखना चाहिए। तो सबसे मुख्य बात यह है कि वहाँ जब एग्जाम में लेटर लिखेंगे तो अपना पता नहीं लिखना है। पत्र पृष्ठ के बाईं ओर से हाशिए के साथ मिला करके लिखें। यहाँ जो मार्जिन होता है ना हमारा, ऐसे जो पूरा पेज होता है, यहाँ से शुरू करना चाहिए मैं ऐसे। ये हमारा मार्जिन होता है इधर वाला, इसको मार्जिन कहते हैं। तो यहाँ से हमें शुरू करना चाहिए, फिर ये लाइन शुरू करनी चाहिए। उसके बाद देखो, पत्र को एक पृष्ठ के रूप में ही लिखा जाना चाहिए। पत्र बाईं ओर से लिखेंगे, फिर पत्र को एक पृष्ठ में ही लिखने का प्रयास करें। ऐसा नहीं है कि बहुत सारे हम उसमें पत्र लगाएं, कई सारे पन्नों में लिख दें। एग्जाम में ये बात हमें विशेष रूप से ध्यान रखनी है। और अन्य तरह के पेपर जो पत्र लिखते हैं तो उसमें हम अन्य तरीके से लिख सकते हैं, यानी ज़्यादा पृष्ठ भी ले सकते हैं। अब प्रधानाचार्य को पत्र लिखते समय प्रेषक के स्थान पर अपना नाम, कक्षा और दिनांक लिखनी चाहिए। अगर हम लेटर लिख रहे हैं प्रिंसिपल को तो फिर हमें नाम अपना लिखना है, परीक्षा भवन में हमें नहीं लिखना है। उसके बाद हमारा आ जाता है फॉर्मेट क्या है। तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, सेवा में लिखते हैं, फिर उनके पद का नाम जैसे प्रिंसिपल, फिर उनका पता जैसे कोई भी स्कूल है। फिर हम विषय लिखते हैं कि हम किस विषय में अपना पत्र लिखना चाह रहे हैं या प्रार्थना पत्र लिखना चाह रहे हैं। उसके बाद आता है हमारा संबोधन। ये मैं आपको उदाहरण भी बताऊंगी अभी। संबोधन में देखो, जिसे पत्र लिख रहा, लिख रहे हैं उसका महोदय या महोदय लिखते हैं या माननीय, माननीय, ये शिष्टाचार वाले चीज़ें होती हैं जो हम वहाँ पर लिखते हैं। विषय वस्तु, जो मुख्य विषय वस्तु होती है, जो ये बड़ी वाली लाइंस होती हैं लेटर में, यूं इनमें इसको कहते हैं विषय वस्तु यहाँ वाले को। तो इसमें दो अनुच्छेदों में लिखना चाहिए, ये वाला पैराग्राफ में लिखना चाहिए, दो पैराग्राफ में ये वाली विषय वस्तु हमें दो पैराग्राफ में बांट करके लिखना चाहिए। तो पहले अनुच्छेद में हम क्या लिखें, इसमें हम क्या लिखें, सविनय निवेदन है कि, यहाँ से हम शुरू करते हैं तो सविनय निवेदन है कि, फिर हम अपनी बात बताते हैं। दूसरे अनुच्छेद में हम क्या लिखते हैं, आपसे विनम्र निवेदन है कि हम क्या उपेक्षा करते हैं, यानी जो भी हम कार्य या कुछ भी करवाना चाहते हैं वो दूसरे में लिखें।
हस्ताक्षर और नाम, फिर हम अपना हस्ताक्षर और नाम लिखते हैं यहाँ पर भवदीय करके, या प्रार्थी लिख करके भी अपने नाम और हस्ताक्षर हम इधर लिखते हैं। फिर हम प्रेषक का पता लिखते हैं यहाँ पर और दिनांक। ये मैं आपको फॉर्मेट बता रही हूँ। यहाँ देखो आप, ये हमने लिखा परीक्षा भवन नई दिल्ली, प्रधानाचार्य, फिर ये हमने एड्रेस लिख दिया, फिर हमने विषय लिखा है। उसके बाद संबोधन आ गया, ये बीच में पैराग्राफ आ गया, फिर यहाँ पर हमने लिखा आपकी इतनी कृपा होगी, आपका ये हमारे खुद का एड्रेस। ये फॉर्मेट जो है ये याद रख लो। तो इसमें किसी भी विषय पे जब आपको पत्र लिखना है तो आप बस यहाँ पर अपना जो विषय है उसके बारे में उदाहरण दे दीजिए। हर पत्र में यही फॉर्मेट आपके काम आएगा। Formal की बात चल रही है। उसके बाद देखो यहाँ पर आ जाइए, ये एक उदाहरण जो है वह दिखाया है स्क्रीन पर, आप देख सकते हो। ये मैंने एक उदाहरण दिया है, तो यहाँ से आप देख लो। और ये हो गया हमारा उदाहरण।